Good morning everyone. Good morning बच्चों, कैसे हैं आप लोग? कुंदन, छोटी, Akanksha, Ananta, Krishna, Chandni, Meenakshi, very good morning बच्चों। जी Preeti, Nikhat, good morning. Gulzehra, Rupesh, Anuj, Manisha, very good morning बच्चों। तो कैसे हैं आप लोग? Hope everything is going on well और सब बच्चे बढ़िया से अपनी तैयारी कर रहे हैं, ठंड में बैठे हैं मस्ती से अपनी रजाई में या फिर अपने घर में और आराम से पढ़ रहे हैं। तो what a beautiful scene is there, what a beautiful feeling कि सब बच्चे जम के पढ़ रहे हैं, चाय पीते हुए पढ़ रहे हैं। It's really great जी बच्चों। अच्छा कृष्णा करेंगे, चलो मैराथन भी करेंगे, कोई बात नहीं है। हाँ प्रीति, मजाक <laughs> मजाक हम देखें तो अ, ऐसा हमें लगता है, बट कुछ टेक्निकल फॉल्ट है वा, वास्तव में वहाँ पे, क्योंकि आज 17 वाला भी अभी मैसेज मुझे मिला है कि 17 वाला जो आज का पेपर था वो भी कैंसिल कर दिया गया है। कैंसिल क्या, बस पोस्टपोन हो गया है। कैंसिल का मीन्स होता है उसे कतई खत्म कर देना है, जबकि पोस्टपोन होता है कि बाद में आने वाले समय में उसको फिर से कराया जाएगा। अच्छा रात को ही हो गया था, बिल्कुल सही बात है। तो चलो कोई बात नहीं है, प्रोसेस में है सब लोग, तो प्रोसेस में अपने लगे रहो। जिन बच्चों का आज था उनको फिर से मौका मिलेगा, नो प्रॉब्लम एट ऑल। अच्छा अच्छा आकांक्ष दो, ठीक है ठीक है, मैं समझ रहा हूँ, बिल्कुल वो जिम्मेदारी भी है। हाँ जी, बहुत अच्छी बात है कि सब बच्चे जिम्मेदारी को करते हुए भी अपने वर्क पे लगे हुए हैं लगातार, और लगातार वर्क कर रहे हैं, एक बहुत अच्छी बात है। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं अपने वर्क को, और आज का लेते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन कहता है types of text media are, के जो टेक्स्ट मीडिया का टाइप है। अब देखो सबसे बड़ा फोकस आपको किस वर्ड पे करना है, टेक्स्ट पे। तो बच्चों अगर मैं टेक्स्ट पे फोकस करूं तो बताओ इसका मीन्स क्या बनेगा। Audio discs, disc, disc and tapes या इलस्ट्रेशंस एंड डायग्राम्स। अगर बच्चों मैं डायग्राम्स और इलस्ट्रेशन की बात करूं तो ऑब्वियसली क्या बनेगा, ये हमारा विजुअल होगा, और अगर मैं इसकी बात करूं तो बच्चों आपका ऑडिटरी बनेगा। बात समझ में आ रही है? Motion pictures and documentaries obviously visual बनेंगी, है ना। और अगर मैं कहता हूं digital e books and e journals, तो बताओ बच्चों, बिल्कुल सही बात है, बहुत अच्छे, सही जा रहे हैं आप लोग। ये बच्चों आपका डी बन जाएगा, digital e books and e journals. पकड़ में आ रही है सब बच्चों को बात? हाँ जी बिल्कुल ठीक है बच्चों, तो ये आंसर आपका डी बनेगा, क्योंकि वो बेसिकली टेक्स्ट मीडिया की बात कर रहा है, ओनली टेक्स्ट मीडिया की। तो टेक्स्ट मीडिया में क्या आता है आपका? Digital e books, e journals, newspapers, magazines, like आपकी और भी जितनी चीजें बनेंगी वो सारी इसमें बन जाएँगी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, बहुत अच्छे, क्वेश्चन नंबर 2 को देखेंगे आप लोग। Which of the following resources will help break down communication barriers and enable children to study should involve, है ना, to study should involve and learn in both language L1 and L2। सीधी सी बात यहां पे कि L1 L2 दोनों का यहां पे यूज किया गया है। तो बताओ बच्चों, मल्टीलिंगुअल बनेगा, मल्टीमीडिया, मोर टेक्सचुअल या कम्युनिकेटिव? देखो बच्चों बिल्कुल सही है। एक्चुअली क्या है, वो कह रहा है कि following will help the break down communication barriers. Communication barriers बच्चों कब टूटेंगे? जब हम उन्हें ज्यादा लैंग्वेज में, अ, बात करने के लिए। तो आंसर आपका ए बनेगा, ये मल्टीलिंगुअल होगा, राइट। एल वन एल टू दोनों को लेने का मतलब है हो जाएगा हमारा मल्टीलिंगुअल। गेटिंग एवरीवन बच्चों? बहुत अच्छे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 बन गया आपका। और देखो 3 नंबर क्या कहता है, students learning a language often lack confidence. जो बच्चे, अ, एक लैंग्वेज को लर्न कर रहे हैं वो कॉन्फिडेंस को लैक करते हैं। When speaking due to the language unique pronunciation rules, right? When speaking due to the language unique pronunciation rules, one way to overcome this problem is, है ना, एक रास्ता इस, अ, प्रॉब्लम को ओवरकम करने का हो सकता है बच्चों, क्या हो सकता है? A, children reading aloud in class, क्या वो जोर जोर से पढ़ें, या using game like activities which require verbal interaction. तो बच्चों ध्यान से देखो, अगर मैं स्पीकिंग की बात करूं, स्पीकिंग में उनको प्रॉब्लम है तो सीधी सी बात है वो कैसे वर्बल इंटरेक्शन को ज्यादा पसंद करेंगे, वो ज्यादा हेल्पफुल उनके लिए रहेगा। तो आंसर आपका बी बन जाएगा। बाकी को आप देख लें, स्पेशल स्पीच थेरेपी कोई बात ही नहीं है, करेक्टिंग एरर्स, एरर्स करेंगे तो भाई आपकी ग्रामेटिकल ठीक होंगी, ना कि आपकी स्पीकिंग एक्टिविटी ठीक होगी। हाँ जी, 15 क्वेश्चन रहेगा चांदनी, बिल्कुल। अगले क्वेश्चन को देखेंगे बच्चों, फोर्थ नंबर। फोर्थ नंबर आपको कहता है The contemporary target language classroom is a confluence of varied languages and language abilities. समझ रहे हो बच्चों? Contemporary target language classroom is a confluence of varied languages and language abilities. Teacher should restructure their practices by exposing students to. तो टीचर किसको एक्सपोज करे, किस चीज के लिए एक्सपोज करे स्टूडेंट्स को? तो बताओ बच्चों, summarize and simplified versions of the learning material, या फिर बच्चों worksheets with a variety of task which covers the syllabus and students give their responses in classroom under the teacher's guidance, या appropriate challenges based on the syllabus in a secure environment, opportunities for all students explore ideas and gain mastery, या फिर adequate self mastery notes, self explanatory notes. क्या होना चाहिए? एग्जैक्टली बच्चों ये सी होना चाहिए। बहुत अच्छे, यानी आप सीधे तौर से देखो कि बाकी को हम देखें और आंसर सी को देखें तो देखो क्या फर्क पड़ेगा तीनों में। अगर हम सी को चेक करेंगे तो लिखा है appropriate challenges based on syllabus, syllabus पे बेस्ड होंगी, इन ए सिक्योर एनवायरनमेंट, बच्चे डरेंगे भी नहीं, opportunities for all students to explore ideas and gain mastery. तो आंसर हमारा सी बन जाएगा। डन बच्चों, बहुत अच्छे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। देखो 5 नंबर क्या कहता है, for students to gain language skills from text books the text book learning should. तो कहता है for student to gain language skills from text book the text book learning should कैसी होनी चाहिए? Correlate with assessment and achievement, या फिर lead to using the text book, uh, sparingly, expose them to more literary reading, या become more cost effective compared technological supported courses. बताइए बच्चों क्या बनेगी? स्टूडेंट्स के लिए, अ, लैंग्वेज स्किल्स को गेन करने में टेक्स्ट बुक अगर होनी चाहिए तो वो कैसी होनी चाहिए? जी बच्चों 5 का हमारा आंसर क्या होना चाहिए? जी सुमा गुड मॉर्निंग। बच्चों अगर हम ध्यान से देखें तो देखो become, uh, become more cost effective, ये तो कोई बात ही नहीं है, है ना, कॉस्ट इफेक्टिव ज्यादा ना हो। Expose them to more literary reading, है ना, लिटरेरी रीडिंग करेंगे तो फिर वो और क्या पढ़ेंगे। Lead to using the text book sparingly, या फिर कोरिलेट विद असेसमेंट अचीवमेंट। तो आंसर बच्चों ए बनेगा। ये हमें कोरिलेट करके दिखाएगी असेसमेंट और अचीवमेंट बोथ से। समझ में आ रही है बात आपको? असेसमेंट भी हो और उसमें अचीवमेंट भी हो। <coughs> तो ऐसी हमारी टेक्स्ट बुक होनी चाहिए। काफी सारे बच्चों ने आंसर दिया है और आंसर 1 आपका बच्चों सही है।
अब आप आते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे, while teaching hearing impaired students. देखो बच्चों, जब मैं कहता हूँ हियरिंग इंपेयर्ड, इसका मतलब है बच्चों के कान खराब हैं, मतलब मेन बात इसमें देखेंगे कान खराब है, इसका मतलब उन्हें सुनने में दिक्कत है। तो इन ए इंक्लूसिव क्लासरूम, भाई इंक्लूसिव कैसी है जो जिसमें अंधे बहरे कुछ भी हो, मतलब हर डिसेबिलिटीज वाले डिसऑर्डर वाले बच्चे इंक्लूडेड होंगे। तो कहता है it is necessary for teachers to, क्या करें teachers, make sure that they are including signs and non verbal signals to strengthen the communication, या फिर conduct regular special class, be in constant touch, या बच्चों यूज क्यू कार्ड्स। क्या आंसर बनेगा? वेरी गुड आंसर, बिल्कुल सही है बच्चों, ये ए बनेगा। देखो जो बच्चे सुन नहीं पाते उनके लिए साइन होंगे बच्चों, नॉन वर्बल सिग्नल्स होंगे, यही तो स्ट्रेंथन करेगा ना उनके कम्युनिकेशन को। तो ये टोटली हमारा आंसर ए बनाएगा यहाँ पे। तो हियरिंग इंपेयर्ड है तो हम हियरिंग वाली चीजें वहाँ पे मौजूद करेंगे। क्वेश्चन नंबर आते हैं 7 पे। 7 नंबर बच्चों कहता है while translating a subject and using the translation in the mainstream curriculum the benefit is, वो कहता है उसका बेनिफिट क्या है। तो बताओ बच्चों 7 नंबर पे जब आप देखेंगे while translating a subject and using the translation in the mainstream curriculum the benefit is, benefit क्या है उसका? A promoting national identity, enriching linguistic capability and appreciation, enabling teachers who are not competent in the mainstream, या फिर स्टैंडर्डाइजिंग कल्चरल आइडेंटिटी। तो ट्रांसलेट करना है सब्जेक्ट को और यूज करना है उस ट्रांसलेशन को मेन स्ट्रीम करिकुलम, तो ये बच्चों क्या करेगा? बहुत अच्छे बच्चों, मैक्सिमम बच्चों ने आंसर दिया है। मीनू, प्रीति, तौकिल्स, मीनाक्षी, चंदन, कुंदन, काजल, बहुत अच्छे बच्चों, धनंजय, दिव्यांशी, अनंता, मनीषा, निखत, चांदनी, शिवा, साक्षी, आरडी के, मोनिका, छोटी और मैथमेटिक्स। बिल्कुल सही है बच्चों, ये आंसर बी जाएगा आपका। उसकी कि किसको एनरिच करेंगे? एनरिचिंग लिंग्विस्ट कैपेबिलिटीज एंड बच्चों एप्रिसिएशन। वेरी नाइस। अब देखो आप क्वेश्चन नंबर 8, some criteria, some criteria for the selection of language items should involve. मतलब कहने का यह है कि कुछ क्राइटेरिया एक लैंग्वेज को सेलेक्ट करने का हमारा क्या होना चाहिए। इनफ वर्कशीट हो प्रैक्टिस के लिए, क्या बच्चों इससे करेंगे? नहीं, कोई बात ही नहीं। एवरीडे vocabulary एंड सेंटेंसेस, चलो हो सकता है। Their learnability, coverage and reachability, बताओ बच्चों, या फोकस ऑन लैंग्वेज रूल्स, किसको आप बनाएँगे? राइट बच्चों, बहुत अच्छे, बिल्कुल सी बनेगा आंसर। भाई सीधी सी बात, उनकी लर्न एबिलिटी क्या है, उनका कवरेज क्या है, उनकी रीचेबिलिटी क्या है, इसके ऊपर बेस्ड करेंगे हम कि लैंग्वेज को हम किसको सेलेक्ट करेंगे, है ना बच्चों।
वेरी नाइस। अब बच्चों देखो आपके सामने आया है ये पोएम और इस पोएम को आपको देखना है नाइन टू फोर्टीन, यानी कि फाइव क्वेश्चंस बेस्ड हैं इस पे। तो एक बार इसको गो थ्रू हो जाते हैं। देखो क्या करें, sprinkle squish between my toes, मतलब मेरे टोज के नीचे या बीच में स्क्विस कर दो उसको, जैसे दबा देते हैं ना पैर के नीचे कुछ। The smell of ocean to my nose, I can feel each grain of sand, sand के ईच ग्रेन को मैं फील कर सकता हूं। It falls from air into my hand, the shells I find along the shore, picked up the birds by the birds, fly and soar, they sparkle like the ocean's waves and carry sand from all the lakes. I walk that's where my feet leaves prints to be. बता मेरे पैर जो प्रिंट छोड़ते हैं, निशान छोड़ते हैं। I walk all the way the end of the land, है ना, लैंड के एंड तक मैं जाता हूं। The land that holds the beautiful sand, वो लैंड जिसमें ब्यूटीफुल सैंड है, मॉर्गन स्वेन, है ना, मॉर्गन स्वेन ने लिखी है। तो बच्चों जरा आते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे और जरा चेक करो। अब मैंने इसको एक बार गो थ्रू कर लिया है, एक मिनट में हम इसके, अ, गो थ्रू हो गए हैं, यानी हमने स्कीमिंग कर दी है एक तरह से। जरा नाइन नंबर को देखो तो कहते हैं पोएट सेंट्रल थीम इज, इस पोएम की, सॉरी पोएम की सेंट्रल थीम क्या है? A factual description of nature, sharing experience with nature, या रिकलेक्शन ऑफ अ विजिट, या बच्चों इंट्रोस्पेक्शन बाय द वाटर। क्या बनाएंगे आप? तो अगर हम इसको देखें तो बच्चों ये एक एक्सपीरियंस है उस पर्सन का जो इसको लिख रहा है, उस पोएट का, नेचर के साथ। तो आंसर आपका बी बनेगा, शेयरिंग एक्सपीरियंस विद नेचर। क्या ये बात क्लियर है सब बच्चों को? बहुत अच्छे, बिल्कुल सही बात है। अब बच्चों देखो कहता है वो here to the end of the land, इसका मीन्स क्या है? रेफर्स टू। बच्चों आपने देखा to the end of the land, land का मतलब क्या है? वो पानी में है, तो पानी का मतलब है लैंड के एंड तक। इसका मतलब क्या है? ये किसके एंड को बता रहा है? सेलाइन एंड को बता रहा है बच्चों। सेलाइन का मीन्स होता है उस समुद्र के, राइट और नॉट राइट? जी बच्चों बिल्कुल सही है, ये आंसर जाएगा आपका टेन का। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, कहता है इलेवन number, here that's where my feet leaves prints to, prints to be, मतलब मेरे पैर जहां पे निशान छोड़ते हैं। तो बच्चों निशानों को हम कैसे देखते हैं? निशान छोड़ने का मतलब क्या होता है? नोज एवरीथिंग इज टेम्परेरी नहीं, रिलीज पास्ट विजिट्स, या फिर expects to forget the experience, या होप्स टू रिमेंबर। वो बच्चों चाहता है कि वो होप रखता है कि वो रिमेंबर करेगा अपनी विजिट को, है ना, होता है ना, मतलब प्रिंट छोड़ने का मतलब है आज मैं प्रिंट छोड़ रहा हूं, दस साल बाद आके देखूंगा, दो साल बाद आके देखूंगा। तो ये कहानी उसके माइंड में राइटर के चल रही है।
तो आंसर हमारा डी बन जाएगा। अब देखो बारह नंबर को देखो, द फ्रेज, फ्रेज क्या है बच्चों पोएम में, जो conveys the same meaning as along the tip of the sea, लिखा है ना, as along the tip of the sea, इसका मीन्स क्या है, each grain of sand, end of the land, या बच्चों एयर इनटू माई हैंड्स, या फिर लाइक द ओशियंस वेव्स। तो जब हम ये कह रहे हैं conveys the same meaning as along the tip of the sea, तो इसका मीन्स है बच्चों, देखो जरा यहां पे ये लिखा है, यहां पे it falls from, from air into my hand, the shells I find along the shore, picked up by the birds and so they sparkle like the ocean's waves and carry sand from all the lakes. I walk, that's where my feet leaves prints to be. I walk all the way to the end of the land, the land that holds this beautiful sand. तो बच्चों ब्यूटीफुल सैंड पकड़ने का मतलब क्या हुआ है, ओ as along the tip of the sea, इसका मतलब होता है एंड ऑफ द लैंड तक, एंड ऑफ द लैंड तक, मतलब जहां तक भी जाता है। और वो लैंड क्या है वहां पे, पूरी तरह से सी है, सलाइन है बच्चों। तो आंसर हमारा यहाँ पे बी बन जाएगा। अब देखो थर्टीन नंबर पे कहता है, आपको खुद बताना है, पोएटिक डिवाइस बताना है बच्चों इस लाइन में। देखो लाइन क्या है आपको, लाइन देखो बच्चों, they sparkle like the oceans waves, they sparkle like the, बताओ बच्चों इसमें पोएटिक डिवाइस क्या है आपका। अच्छा चलो इसको अभी डिस्कस करते हैं कि डी क्यों नहीं हुआ है, एक मिनट देखते हैं। इसमें बताओ थर्टीन में पहले क्या बनेगा, हंड्रेड परसेंट बच्चों सी बनेगा, क्योंकि कह रहे हैं they sparkle like the oceans waves, तो आंसर आपका सी बन गया। अब जरा इसको देखो, सब बच्चे इसको कह रहे हैं the phrase in the poem that conveys the same meaning as along the tip of the sea, है ना बच्चों। तो देखो along the tip of the sea का मीन्स क्या होता है, एयर इनटू माई हैंड नहीं बनेगा, लाइक द ओशियंस वेव्स। बताओ बच्चों ओशियंस वेव्स में कहां कहां है, यहां पे चेक करो जरा, show me the ocean waves, ये यहां पे लिखा है, आप देख रहे हैं, birds that fly and soar they sparkle like the oceans waves. Sparkle की बच्चों बात हो रही है, स्पार्कल की, लेकिन जब आप आगे जाएंगे नीचे जाएंगे तो क्या देखेंगे, I walk all the way to the end of the land, the land that holds this beautiful sand. तो इसका मतलब क्या हुआ, वो सी की तो बात कर रहा है, वही तो बच्चों सैंड पकड़े हुए है वो, अ, जो अगर हम देखें लैंड।
तो अगर आप इस क्वेश्चन में आएँगे यहाँ पे कि फ्रेज जो है कन्वे करती meaning as along the tip of the sea, तो इसका मतलब एंड ऑफ द लैंड, ना कि ईच ग्रेन ऑफ सैंड बनेगा या फिर एयर इनटू माई हैंड या फिर लाइक द ओशियन वेव्स। अगर ओशियन वेव होगी तो वो स्पार्कल की बात करेगा वहाँ पे, उनकी तरह से वो चमकना उनका। इसमें आपने सिमिली कर दिया है। अब बच्चों 14 नंबर पे पूछ रहा है a word that can replace, इसका मतलब है सिनोनिम पूछ रहा है आपसे स्क्विश का। स्क्विश का बच्चों सिनोनिम पूछ रहा है। तो जरा इसको वर्ड को यहाँ पे देखो आप सबसे पहले, इसको अगर आप देखेंगे तो बच्चों यहाँ पे कहता है sprinkle, sprinkle squish between my toes. तो बच्चों टोज के बीच में स्क्विश होने का मतलब क्या होता है? अगर आप पानी को देखेंगे हमारे, अ, इनके बीच में, अगर हमारे टोज का मतलब है कि अंगूठों के, उंगलियों के नीचे आगे पीछे पानी आता है, तो बच्चों वो कैसा होता है आप खुद बताओ। क्या हम उसे होल्ड कर सकते हैं? नहीं बच्चों, होल्ड नहीं होता, हट जाता है। स्क्रंच कर सकते हैं, ट्रैम्पल कुचल सकते हैं? नहीं, लेकिन बच्चों क्रश कर सकते हैं। क्रश का मतलब एक तरह से उसे इधर उधर को हटा देना। जैसे ही आपका पैर पड़ेगा उस पर तो आप उसे बच्चों क्या करते हैं, क्रश करते हैं, पानी इधर उधर को हो जाता है, जो कीचड़ होती है इधर उधर को, सैंड इधर उधर को हो जाता है। तो आंसर आप इसमें ए बनाएँगे। ठीक है बच्चों, ठीक है जी, ठीक है। अब बच्चों देखो आगे फिर से क्वेश्चंस आपके बन गए हैं PEDAGOGY वाले। तो देखो PEDAGOGY का आपका अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्लास देखो कैसी है, a class is reading a story based in a village. एक गाँव की कहानी पढ़ रही है क्लास। कैसी कहानी? द टीचर क्या करता है, ask some students to mark the villages in an outline map of their locality. मतलब वो लोकेलिटी में देखते हैं और कहते हैं इसको आउटलाइन मैप पे दिखाओ। Some other students are asked to collect information about the different crops grown in the village. Yet another group works on the nutritional value of the grains, fruits and vegetables grown in the locality. Later the students exchange their work and have a class discussion relating to the information with the story. है ना? What is the underlying principle of this approach? तो बच्चों खुद बताओ आप। मतलब बच्चों को गाँव दिखाया गया, गाँव में फिर कौन सी फसल होती है, कुछ बच्चे उसको कर रहे हैं, उनके न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या होती है, कुछ बच्चे उसको कर रहे हैं, कुछ बच्चे उसे मैप पे दिखा रहे हैं, कुछ बच्चे फिर उसकी वेजिटेबल, और फिर वो आपस में एक्सचेंज कर लेते हैं सारी चीजों को। तो कैसी एक्टिविटी है बच्चों, कैसी अप्रोच है? Making connections across disciplines and bringing out the interrelatedness of knowledge, okay. Teaching language through written assignment and project, giving importance to the practical and scholastic, या फिर treating knowledge in specific segments based on geography, science, language. क्या बनाएँगे बच्चों बताइए?
Okay okay okay, treating knowledge in specific segments based on geography. बच्चों एक चीज देखो, ये जो आप नीचे देख रहे हो ना, ये जो 4 नंबर आप देख रहे हो, treating knowledge in specific segments, तो स्पेसिफिक सेगमेंट्स जो बच्चों आप देख रहे हैं, चाहे वो ज्योग्राफी का है, साइंस का है, लैंग्वेज का, इसे आप पेडागोजिकल लैंग्वेज में कैसे कहेंगे? इसको बच्चों आप लोग कहेंगे making connections across disciplines, across disciplines, across curriculum देखा है ना आपने, तो वही अक्रॉस डिसिप्लिन, डिसिप्लिन यही तो है आपके different segments, and bringing out the interrelatedness of knowledge. तो आंसर आपका ए बनेगा। देखो अगर ए ना हो वहाँ पे तो आंसर आपका डी बिल्कुल सही है, there is no problem at all, but A यहाँ पे ज्यादा करेक्ट है। तो ये चीजें आप बच्चों को समझनी पड़ेंगी, है ना। तो हम कैसे आंसर देंगे इसका? ए के तरीके से, तो A is the correct answer. ठीक है बच्चों, ए होगा बिल्कुल ठीक है। अब अगले क्वेश्चन पे आएँगे 16 नंबर पे हम लोग। Which of the following will be most effective to remove conventional, conventional beliefs about gender roles? मतलब सीधी सी बात है कि जो पुराना चला रहा है जेंडर रोल्स के बारे में, भाई जेंडर रोल्स में सबसे बड़ी बात क्या होती है, लड़कियाँ खाना बनाएँगी, लड़कियाँ चूड़ियाँ पहनेंगी, है ना, लड़कियाँ घर में बैठेंगी और लड़कियाँ घूंघट करेंगी, मतलब कि बहुएँ घूंघट करेंगी। तो ऐसे कन्वेंशनल बिलीफ्स को हम कैसे हटाएँगे, क्या सबसे बेस्ट तरीका हो सकता है? अब देखो चार तरीके दिए हैं। A, teaching all the learners to sweep, wash and sew in the craft class without any discrimination. मतलब सभी बच्चों को, सभी लर्नर्स को सिखा दिया जाए झाड़ू लगाना, सफाई करनी, सिलना, है ना। या फिर बच्चों encouraging girls to develop interest in household chores, ये तो फिर वही जो की तो बात हो गई। Telling the girls that taking freely is not a trait, है ना, talking freely is not a trait of good girls, मतलब लड़कियों को बताना है कि फोन वोन पे बातें ना करें, ये अच्छी चीज नहीं होती लड़कियों के लिए। या फिर showing a picture in which the mother is seen cooking, mother cook कर रही है और फादर क्या कर रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं। बच्चों ये तो डिस्क्रिमिनेशन को और बढ़ा रहा है, डी भी बढ़ा रहा है, सी भी बढ़ा रहा है और बी भी, तो आंसर तो फिर इसका ए ही बनेगा। अगर हम इस तौर से देखेंगे बच्चों तो ए ही आंसर, नहीं नहीं, जो बच्चे डी आंसर दे रहे हो वो एक बार सोचे तो सही। अगर एक पिक्चर बच्चों शो कर रही है जिसमें मदर खाना बना रही है और फादर पेपर पढ़ रहे हैं, तो ये तो करती, यही तो डिस्क्रिमिनेशन है। तो हमें क्या करना पड़ेगा फिर, इसमें आंसर ए लेना पड़ेगा। अगर ये बदल जाता सीन कि मदर अखबार पढ़ रही है और पापा खाना बना रहे हैं, तब ये बिल्कुल फिट हो जाता, तब वो पिक्चर सही होती। पकड़ पा रहे हैं सब बच्चे के नहीं?
जी तो आंसर फिर, क्योंकि बाकी तीनों के तीनों बी सी डी बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं जेंडर, अ, बायसनेस को, या फिर हम कहें तो बायसनेस के अगेंस्ट नहीं है, तो हम आंसर ए रखेंगे। डन बच्चों? अच्छा, ईवीएस में भी चलो बहुत अच्छी बात है। और हाँ, मैं आपको बता दूँ कि एक तरह से दो तीन क्वेश्चन और होते हैं, जैसे एनसीएफ भी कहता है, एनसीएफ में एक क्वेश्चन आया था कि in a picture in NCF documents, उसमें क्या दिखाया जाता है कि लड़की बाहर से आई है, मतलब घर में अगर, अ, घुसते हैं तो लड़का जो है, बेटा जो है वो खाना बना रहा है, he is in the kitchen and girl is coming from the job and she enters the house. तो इस वाले सीन को दिखाने का मतलब क्या है? तो अगेन बच्चों ये भी क्या है, जेंडर सेंसिटाइजेशन है ना। जेंडर सेंसिटाइजेशन का मीन्स है कि लड़के लड़की के बीच में यहाँ पे फर्क नहीं दिखाएगा, दोनों कुछ भी काम कर सकते हैं। जबकि ट्रेडिशनली क्या है कि लड़की घर में रहेगी, लड़का बाहर जाएगा। हाँ, अगर ये ना दिया होता दीवान से बिल्कुल हम उसे लास्ट कर देते। ठीक है जी, ओके बच्चों, अब क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं हम। 17 देखो आपका क्या कहता है, ये कहता है कि इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग, बताओ बच्चों कैसी होती है? तो इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग हम किसे कहेंगे? एनकरेज क्वाइट लर्नर्स, बच्चों क्वाइट तो हो ही नहीं सकता, इंक्वायरी होगी तो फिर क्वाइट कैसे हो जाएँगे? Does not nurture creative thinking in students, ऐसा कुछ भी नहीं है। Allows learners to raise questions, हाँ बच्चों ये अगर हमारी इंक्वायरी बेस्ड है तो क्वेश्चंस बहुत बनेंगे। Does not place students in thought provoking, नहीं बच्चों, तो आंसर आपका क्या बनेगा, 100% सी बनेगा। बहुत अच्छे। तो इंक्वायरी बेस्ड होने का मतलब है कि वहाँ पे मोर एंड मोर क्वेश्चंस बच्चों के लिए तैयार रहेंगे, वो क्वेश्चन उठाएँगे, ये इंक्वायरी बेस्ड होती है। 18 नंबर को देखो, which method is based on the theory, कौन सी थ्योरी है बच्चों? फ्रॉम एग्जाम्पल टू जनरलाइजेशन। तो बताओ बच्चों खुद, एग्जाम्पल से रूल्स यानी जनरलाइजेशन की तरफ कौन चलता है? डिडक्टिव, इंडक्टिव, इंसिडेंटल या ए एंड बी? बहुत अच्छे बच्चों, ये इंडक्टिव होगा। यानी इंडक्टिव में हम क्या करते हैं, पहले बच्चे को एग्जाम्पल देते हैं, उसके बाद में हम बच्चों रूल्स देते हैं और उसके बाद में उसको एक्सरसाइज प्रोवाइड करते हैं। और अगर मैं रूल्स को पहले दे दूँ और एग्जाम्पल को बाद में, तो ये आपका डिडक्टिव मेथड हो जाएगा। इंसिडेंटल में क्या होता है कि हम किसी भी सब्जेक्ट को इंसिडेंटली पढ़ाते हैं, इंसिडेंटली पढ़ाते हैं। जैसे मतलब कहने का यह है कि english पढ़ते हुए, सॉरी, अ, हिस्ट्री पढ़ते हुए आपने अचानक से उसकी सेंटेंस को बता दिया, सिंटेक्स को बता दिया, इंसिडेंटल मेथड बन गया आपका। तो बच्चों ये आंसर आपका इंडक्टिव बनेगा, करेक्ट बच्चों? आगे आ जाओ, 19 नंबर कहता है choose the correct answer, what is rote learning. वो कहता है रोट लर्निंग क्या है। सब बच्चों को मैंने बताया रोट लर्निंग यानी रट्टा मारना, या इसी को बच्चों हम कहते हैं क्रैमिंग, याद आ रही है आपको बात, या इसी को हम कहते हैं मैकेनिकल, लर्निंग, या इसी को हम कहते हैं mugging up, M U G mug up जो वर्ड होता है बच्चों, रटना होता है, क्रैमिंग, मग अप, रोट लर्निंग एक ही जैसे हैं। तो बताइए क्या मीन्स बनेगा? मैकेनिकल और habitual learning without understanding properly, बिल्कुल सही बात है, या learning with great zeal and enthusiastic, या लर्निंग विदाउट इंटरेस्ट, या नन ऑफ द अबव, क्या बनाएँगे आप? बिल्कुल बच्चों मैकेनिकल और habitual learning without understanding properly, समझ में आ रही है बात? आंसर आपका ए बन जाएगा। Very good. Question number 20 पे आते हैं, देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है। क्राई ऑफ अ चाइल्ड, एक बच्चा जो रोता है वो बच्चों क्या है? लैंग्वेज है, डायलेक्ट है, साउंड है, या फिर साइन लैंग्वेज है? खुद बताइए आप लोग। अगर एक बच्चा रोता है तो क्राई जो बच्चे की है वो क्या है? लैंग्वेज, डायलेक्ट, साउंड या बच्चों साइन लैंग्वेज है? ओके, काफी बच्चों का डी सी बी भी आ रहा है। बच्चों देखो, अगर कोई बच्चा रो रहा है, आपने देखा वहां वहां करते हुए अगर बच्चे को देखा तो क्या ये एक लैंग्वेज है? बताओ उसमें ए बी सी डी आया क्या? नहीं आया। डायलेक्ट है बच्चों, उपभाषा है? नहीं। साउंड, हाँ साउंड हो सकती है, लेकिन साउंड से बड़ी बात है कि साइन लैंग्वेज, क्योंकि वो साउंड नहीं दे रहा, वो बच्चा दूध मांग रहा है, या तो मिल्क मांग रहा है, या बच्चों पानी मांग रहा है, या फिर कोई और बात है। तो ये साइन लैंग्वेज है रोना। बच्चा रोता है तो मदर एकदम से क्या लाती है, चलो बच्चों को दूध दो, चलो बच्चों को टॉफी दो या कुछ भी, तो इसका मतलब है साइन लैंग्वेज। करेक्ट हो रहा है बच्चों? अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम 21, providing children the opportunity to play with clay. तो देखो अगर हम बच्चों को एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं, हाँ वो साइन दे रहा है रुचि, बिल्कुल ठीक है, तो सब बच्चे देखेंगे providing children the opportunity to play with clay. अगर हम मिट्टी के साथ बच्चे को खेलने दें, क्ले का मतलब होता है पानी और मिट्टी होती है ना, गारा बना के खेलते हैं बच्चे, तो इससे क्या हमें मिलेगा? Build time motor skills specially of the fingers, thumbs, useful for the hand, uh, free writing, hand writing, या फिर बच्चों encourage play with no other objective, play with them make happy, या फिर engage them to avoid nuisance. Right बच्चों, बहुत अच्छे, ये आंसर आपका ए बनेगा। हम उस बच्चे की मोटर स्किल्स को डेवलप कर रहे हैं, है ना, उसके फिंगर सही से काम करें, उसके थम्स सही से काम करें, उसी से बच्चा सीख जाता है। तो ये साइकोमोटर स्किल्स आप डेवलप कर रहे हैं यहाँ पे, तो आंसर हमारा ए बनेगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं बच्चों 22 पे। 22 कहता है लैंग्वेज एक्विजिशन मींस। तो बताओ बच्चों लैंग्वेज एक्विजिशन का मतलब क्या बनेगा हमारा? A knowing about a language, एक लैंग्वेज को जानना। An unconscious process that occurs when language is used in real conversation, या बच्चों learning the rules of language, या formal way of learning a language. क्या मीन्स होगा लैंग्वेज एक्विजिशन का? वेरी गुड बच्चों, सभी ने करेक्ट आंसर कर दिया है, बहुत अच्छे।
तो ये बच्चों आपका बी बनेगा, an unconscious process that occurs when language is used in conversation. Clear हो रहा है सब बच्चों को? क्वेश्चन नंबर 23 पे आते हैं और कहता है which one of the following is not a language component. इनमें से कौन सा बच्चों एक लैंग्वेज कंपोनेंट नहीं है? तो बताओ आप कौन सा नहीं है? Vocabulary नहीं है, स्ट्रक्चर नहीं है, साउंड नहीं है, या बच्चों स्क्रिप्ट नहीं है। हमारा आंसर 23 का क्या बनेगा? लैंग्वेज कंपोनेंट कौन सा नहीं है, नहीं पे आपको फोकस करना है। बहुत अच्छे बच्चों, 23 का डी बनेगा, script is not a language component, बाकी तीनों लैंग्वेज कंपोनेंट आपके हैं। अब हम आते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 24 पे, और 24 कहता है according to the constitution of India English is, English कैसी लैंग्वेज है बच्चों? Official language, link language, window language या फिर एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज। हम क्या आंसर करेंगे इसका? बहुत अच्छे बच्चों, ये आंसर आपका डी बनेगा, एसोसिएट ऑफिशियल लैंग्वेज। अब अगर यहीं पे एनसीएफ 2005 होता बच्चों और वो एनसीएफ के अकॉर्डिंग और आंसर आपका ग्लोबल होता तो आप ग्लोबल लगाते, है ना। अब अगर ना एनसीएफ हो ना कॉन्स्टिट्यूशन हो और वो पूछे कि English इन इंडिया is, तो बच्चों बनाएँगे सेकंड लैंग्वेज। क्या बनाएँगे तब? सेकंड लैंग्वेज, या फिर हम इसे फॉरेन लैंग्वेज भी कह सकते हैं, या बच्चों हम इसे एल टू भी कह सकते हैं, या हम इसे एस एल भी कह सकते हैं। एस एल का मीन्स क्या होता है? सेकंड लैंग्वेज। क्लियर हो रहा है सब बच्चों को? बहुत अच्छे। अब बच्चों देखो 25 नंबर कहता है language acquisition occurs only when. तो बताओ बच्चों लैंग्वेज एक्विजिशन सिर्फ कब होता है, कौन सी स्टेज में होता है? जब child is taught the rules of grammar, rules हम पढ़ाएँ बच्चे को, या बच्चे को हम एक रिवॉर्ड देते हैं, या फिर child has exposure to the language, language से उसका एक्सपोजर होता है, या child absorbs the language without conscious attention. बताइए बच्चों। ओके ओके, 25 का बच्चे डी कर रहे हैं। अच्छा देखो बच्चों, अब यहाँ पे इसको समझना है आपको, बड़े ध्यान से देखो। देखो वो क्या कह रहे हैं, language acquisition occurs only when, सिर्फ केवल कब होता है वो ये कह रहा है। तो बच्चों इसका आंसर है आपका C, the child has exposure only when the child has exposure to, to the language. अगर हम बच्चे को एक्सपोज ना करें लैंग्वेज से तो कभी सीखेगा नहीं, है ना। समझ रहे हो आप लोग?
अब देखो डी को हम कैसे नहीं यहाँ पे रख रहे हैं, डी कह रहा है the child absorbs the language without conscious attention. तो बच्चों ये बात बिल्कुल सही है, अगर वो पूछता है कि लैंग्वेज एक्विजिशन इज, तो ये बात बिल्कुल सही है कि child absorbs the language without conscious attention, वो सबकॉन्शियस रूप में सीखता है। लेकिन वो कह रहा है ओनली when, तो एकमात्र कब, जब बच्चों उसको एक्सपोजर होगा, अगर एक्सपोज नहीं करेंगे तो आंसर हमारा, समझ रहे हो बात को, तो आंसर आपका सी बनेगा यहाँ पे। बोलो सबके समझ में आ गई ये बात या नहीं? हम बच्चे को जब एक्सपोजर करेंगे लैंग्वेज का तभी वो सीख पाएगा, राइट बच्चों? मतलब एक लाइन होती है, मैं लाइन आपको बताता हूँ किसकी, नॉम चोम्स्की की। उनका कहना है कि every child has an innate capacity to learn a language but he would learn only when he would be expose to. मतलब सीखेगा तब जब हम उस बच्चे को लैंग्वेज से एक्सपोज करेंगे। यानी कि उसने एक्सपेरिमेंट किया था, एक बच्चे को लैंग्वेज से एक्सपोज कराया, उसके सामने सब बोले और एक बच्चे के सामने कोई बोला ही नहीं, वो बिल्कुल डम रहा। तो दूसरा बच्चा जिसके सामने नहीं बोला गया था वो कभी जिंदगी में बोल ही नहीं पाया, एक्टिवेट ही नहीं हुआ उसका बोलना। तो इस बात से हम इस चीज को समझ सकते हैं। अब बच्चों देखो क्वेश्चन नंबर 26, one of the principles of material preparation for language learning is. तो अगर हम मटेरियल प्रिपरेशन की बात करें, उसके प्रिंसिपल की बात करें लैंग्वेज लर्निंग में, तो बच्चों क्या होगा बताइए आप लोग। A complex material should be chosen, भाई ये तो कोई बात ही नहीं, कॉम्प्लेक्स चूज करेंगे तो फिर बच्चा क्या दिक्कत में आ जाएगा। Grading of material should be done, हाँ बच्चों ये तो होना चाहिए, अच्छी बात है। एनी काइंड ऑफ मटेरियल, नहीं बच्चों ये भी गलत है। अगर मैं देखूँ 1 और 3 बिल्कुल गलत हो गए। A small amount of material should be introduce, तो बताओ बच्चों बी और डी दोनों में से क्या, पहले वाला करे grading of material should be done, हम उसे ग्रेड करें, और बच्चों चौथा है आपका small amount of should be introduce. बिल्कुल सही है बच्चों, ये जो इसमें दे रहे small amount of material should be introduce, ये बात सही है, लेकिन ये ग्रेडिंग के अकॉर्डिंग तो होगी ना। आपने पढ़ा है बच्चों सिलेक्शन एंड ग्रेडेशन, याद आ रहा है आपको, सिलेक्शन एंड ग्रेडेशन, यानी सिलेक्शन और gradation of the material should be according to the age and interest of the learner. Learner की जो एज बनेगी उसके अकॉर्डिंग हम उसको बनाएँगे। छोटे बच्चों का स्टोरी टेलिंग, उससे बड़े बच्चों का डिबेट, उससे बड़े बच्चों का फिर कुछ और, ऐसे कर करके हम करते हैं जी बच्चों। अच्छा ठीक है जया, बहुत अच्छी। Why not see any kind of material? No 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 बेटा, एनी काइंड ऑफ मटेरियल अगर विवेक करेंगे तो इससे तो मतलब कोई भी कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है, किसी तरह का, किसी भी तरह का नहीं ले सकते। ग्रेडेड मटेरियल चाहिए, सेलेक्टेड मटेरियल चाहिए, जो उस बच्चे की एज, इंटरेस्ट, कैपेबिलिटी उनके अकॉर्डिंग बने, है ना।
क्वेश्चन नंबर 27 को देखेंगे सब बच्चे। द स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर क्या है बच्चों? ही गोज टू स्कूल, इसका मतलब क्या है? Subject plus verb plus object. तो कहता है ये जो स्ट्रक्चर है it is often produced by learners due to, तो सब बच्चे इसको क्यों प्रोड्यूस करते हैं? फेलियर ऑफ इंटेलिजेंस, ये तो कोई बात ही नहीं है। मदर टंग इंटरफेरेंस बिल्कुल हो सकता है। ओवर जनरलाइजेशन ऑफ रूल्स नहीं हो सकता। रॉन्ग टीचिंग नहीं। तो आंसर आपका क्या बना बच्चों? बी। मतलब मेरे कहने का है कि छोटा बच्चा भी अगर बोलता है subject plus verb plus object, इसका मतलब होता है कि मदर टंग इंटरफेरेंस है। भाई उसी के तो अकॉर्डिंग बोलेंगे हम, जैसे हम हिंदी में बोलते हैं ऐसे english वाले english में बोलेंगे। तो ये स्ट्रक्चर वो इसी वजह से फॉलो अप करते हैं। अब देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर 28 हमारा आ गया। Mother tongue influence can be effectively minimised in the classroom. यानी अगर बच्चों मैं कहूं कि मदर टंग यानी कि एल वन का इन्फ्लुएंस क्लास में कम किया जा सकता है इफेक्टिवली, वो कैसे? Using the mother tongue more often, इसे तो बच्चों होगा ही नहीं बिल्कुल भी। Giving examples from the mother tongue बिल्कुल नहीं होगा। Giving a lot of exposure in the target language, यानी कि एल टू या टारगेट लैंग्वेज उसका ज्यादा एक्सपोजर हो, बिल्कुल हो सकता है। फिर कहता है giving inputs from the target language in the simple graded manner. तो बच्चों देखो सी वाली बात यहां पे पूरी आ रही है और ज्यादा बढ़िया कहा गया कि उसे सिंपल और ग्रेडेड मैनर में, ग्रेडेड का मतलब वही हम आसान से मुश्किल की तरफ चलेंगे, ग्रेड यहां पे लगा के चलेंगे। समझ में आ रही है बच्चों? तो आंसर क्या बन जाएगा आपका? 100% डी बन जाएगा। अब आप आते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे। कहता है a teacher engages her learners in a number of group activities such as, क्या क्या हो सकती है बच्चों? ग्रुप डिस्कशन है, ग्रुप प्रोजेक्ट्स हैं, एटसेट्रा। लर्निंग डायमेंशन है ना, द लर्निंग इट हाईलाइट्स, ये किसको हाईलाइट करता है? लर्निंग थ्रू रिक्रिएशन यानी कि मनोरंजन के थ्रू सीखना, या learning guided language, guided learning, competition based learning, या learning as a social activity. बताइए बच्चों। जी बच्चों बिल्कुल ठीक है, 100% डी बनेगा, क्योंकि यहां पे टीचर बच्चों को सोशल एक्टिविटी के थ्रू पढ़ा रहा है, तो बच्चे सोशल एक्टिविटी के थ्रू पढ़ के इसको जल्दी समझेंगे और वो बेस्ट तरीका रहेगा। अब बच्चों आते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पे। कहता है first generation learners are those who are. तो बताओ बच्चों फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स कौन कहलाते हैं? Coming first time to school to seek admission, पहली बार एडमिशन ले रहे हैं स्कूल में। Learning Hindi for the first time, Hindi सीख रहे हैं, या फिर बच्चों english सीख रहे हैं फर्स्ट टाइम, या फिर first from their family to come to school, school में पहली बार उनकी फैमिली से आने वाली जनरेशन को हम फर्स्ट जनरेशन लर्नर कहते हैं।
बहुत अच्छे बच्चों, डी बनेगा 100%। First from their family to come to school, है ना बच्चों। तो फर्स्ट जनरेशन लर्नर का मतलब क्या हुआ? पहली वो जनरेशन जो पढ़ने के लिए किसी फैमिली से आ रही है, तो हम आंसर डी बनाएँगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, और ये कंप्लीट हो गए आपके क्वेश्चंस। तो देखो कितनी जल्दी आपने फटाफट 30 क्वेश्चंस बढ़िया एक्सप्लेनेशन के साथ में किए हैं, और मैंने तो सिर्फ आपको इशारा किया, आंसर सारे सब बच्चों ने दिए हैं, बहुत अच्छे। तो चलो बच्चों, इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि वीडियो मेरी नहीं बल्कि आपकी ही है, सब आंसर्स आपके हैं। और इसी तरह से लगातार वर्क करते रहो। मिलते हैं बच्चों फिर से इवनिंग में आज फिर। जी बच्चों, हाँ विवेक, अभी आज वाला बेटा कैंसिल हो गया है वैसे तो पेपर। ठीक है जी, ठीक है बच्चों, तो लगातार पढ़ते रहें इसी तरह से, ठंडक में आराम से रजाई में बैठ के पढ़ें, लिहाफ में बैठ के पढ़ें, धूप में बैठ के पढ़ें, बट पढ़ते जरूर रहें, है ना बच्चों। 23 को एक बार, चलो अच्छा आते हैं, चलो मीनू बहुत अच्छी बात है, 26 हैं आपके, वेरी नाइस। देखो बेटा 23 में वो कहता है कि लैंग्वेज कंपोनेंट कौन सा नहीं है। ठीक है कृष्णा, मैं देखता हूं बेटा मैराथन की बात में, नो प्रॉब्लम। तो देखो बच्चों इसमें देखो स्ट्रक्चर, अच्छा स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर का मीन्स होता है बेटा ये सिंटेक्स वाला S plus V plus O, ये लैंग्वेज कंपोनेंट 100% है भाई। स्ट्रक्चर तो लैंग्वेज में सबसे बड़ी चीज होती है ना, कहां पे आपको सब्जेक्ट लगाना है, कहां पे ऑब्जेक्ट लगाना है, कहां पे वर्ब लगानी है, इसके बिना लैंग्वेज कैसे बनेगी। तो vocabulary भी, स्ट्रक्चर भी और साउंड भी। लेकिन स्क्रिप्ट का मीन्स होता है लिपि, वो किस लिपि में लिखी गई है, ब्राह्मी लिपि है या फिर क्रॉस्टी लिपि है या फिर कोई और लिपि, तो लिपि उनकी, लिपि लैंग्वेज का कंपोनेंट नहीं बना। अच्छा बहुत अच्छी बात प्रीति, जिन बच्चों को भी मैं बताता हूं, जैसे प्रीति का क्वेश्चन है यहाँ पे, सारे वो बच्चे जिन्होंने अभी तक कोई भी ऑनलाइन एग्जाम नहीं दिया है वो CTET की वेबसाइट पे जाएं और वहां से जाके अटेम्प्ट कर सकते हैं। वहां पे सीबीटी मोड में आपका मॉक टेस्ट दिया हुआ है बच्चों, उसको फॉलो अप जरूर करें, उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि क्वेश्चन को आपको पहले ही अटेम्प्ट में करेक्ट करना है या छोड़ सकते हैं, या फिर लास्ट में आपका वो अपने आप, अ, काउंट हो जाएगा या नहीं होगा, ये सारे उसमें ऑप्शंस देख लें, उससे कंफ्यूजन नहीं रहेगा सब बच्चों को। ग्रेड के बारे में बता दें, अच्छा ठीक है, अ, मीनाक्षी, एनसीएफ के अकॉर्डिंग नहीं, नहीं ग्रेडिंग होनी चाहिए। मतलब यहाँ पे सिलेक्शन ग्रेडेशन का मीन्स ये है, जैसे ग्रेड हम देते हैं ना, ग्रेड 1 2 3 4, मतलब यहाँ पे हम टीचिंग मटेरियल को ग्रेड दे रहे हैं। भाई क्लास 1 के लिए हम आसान रखेंगे, 2 के लिए मुश्किल रखेंगे, थर्ड के लिए और मुश्किल रखेंगे, और 10th में जाके बहुत ज्यादा मुश्किल रखेंगे। तो ये ग्रेडिंग होती है आपके मटेरियल की, इसकी बात हम कर रहे हैं वहां पे। अच्छा 142 मीनू, बहुत अच्छे, वेरी नाइस जी। स्मृति तो बेटा उसकी प्रैक्टिस करो स्मृति, स्मृति आप उसकी प्रैक्टिस करो, यही सबसे बढ़िया है। पैसेज, पैसेज हमने अभी किया तो है भारती, आज भी बेटा हमने पैसेज किया है, एक पोएम का, अ, पोएम को हमने सॉल्व किया है। अच्छा कोई बात नहीं प्रीति, आप लगातार वर्क करते रहो बेटा तब तक, ठीक है जी। चलो ठीक है अनीता, कोई बात नहीं, तब तक तैयारी करो बेटा, अगर कैंसिल हो गया आज आपका था। पैसेज वाले में सब बच्चे उन टेक्निक्स और टेक्स्ट के थ्रू जो मैंने आपको बताया उनके थ्रू उसकी प्रैक्टिस करें, बस प्रैक्टिस लैक कर रही है अगर उसमें कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। एक करके देखो, दो करके देखो, उसको लगातार तब तक करो। मैं तो कह रहा हूँ दस एक दिन में करके रख दो आप, टाइम बेस होके, वे एक मिनट में एक क्वेश्चन, एक मिनट में एक क्वेश्चन, आप उसे करके तो देखो एक बार, जोर लगा के, दम लगा के। उस प्रैक्टिस में जब आप घुस जाओगे, इन, अ, वो इन्फ्यूज हो जाएगी आपके माइंड में, तो आपको समझ में आने लगेगा। टैग वर्ड बता दो, टैग वर्ड तो क्वेश्चन टैग आप कह रहे हैं यानी, अच्छा अच्छा कोई बात नहीं तीसरी वर्क करो बेटा। क्वेश्चन टैग आप पूछ रहे हैं, मैं समझ पा रहा हूं, टैग वर्ड का मतलब इसी से होता है। इसमें क्या होता है, जैसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं आपसे बच्चों के वेयर आर यू गोइंग, तो बजाय वेयर आर यू गोइंग के मैं पूछता हूं, मुझे थोड़ा सा पता है कि you are going to Delhi, you are going to Delhi, और फिर लास्ट में कहता हूं आपको आर एन टी यू। क्या कहता हूं बच्चों, आर एन टी यू। तो ये जो आर एन टी यू है इस सेंटेंस के बाद में यही आपका क्वेश्चन टैग है। और इसमें दो चीजें आती हैं, एक वर्ब आती है और एक सब्जेक्ट आता है। वर्ब और सब्जेक्ट, इसी से हमारा क्वेश्चन टैग बनता है। जी जी जी, कोई बात नहीं है चांदनी, लगातार करते रहो। ऑनलाइन पैसेज में अंडरलाइन नहीं कर पाएंगे ना, जहां तक मुझे पता है आकांक्ष, कर सकते हैं आप अंडरलाइन बेटा, कर सकते हैं, मतलब उसमें हाईलाइट होने का सब कुछ होता है प्रोसेस, हाईलाइट कर लो, उसमें अंडरलाइन कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ जी भारती, एक प्रैक्टिस हमने आज भी की है बेटा इसकी, ठीक है बच्चों। तो चलिए बच्चों मिलते हैं फिर इवनिंग में, थैंक यू सो मच। हाँ जी फिर से एडमिट कार्ड आएगा तीसरी, बिल्कुल। चलो बहुत अच्छी बात है प्रीति, वेरी गुड। ठीक है बच्चों, ओके बाय बाय, थैंक यू।